हेलो स्टूडेंट्स, आज हम chapter 8 Trigonometry का थर्ड क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो हमारे पास थर्ड क्वेश्चन है, क्वेश्चन है हमारे पास, if tan of A plus B equal to root of 3 and tan of A minus B equal to 1 by root 3। ठीक है, हमने ए और बी की वैल्यू फाइंड आउट करनी है और कंडीशन दी हुई है ए और बी की, ए प्लस बी की वैल्यू 0 और 90 के बीच होनी चाहिए और जो ए है वो ग्रेटर देन बी होना चाहिए। Tan of A plus B equal to root of 3, तो tan कौन से एंगल पे रूट थ्री होता है, 60 डिग्री पे, तो इसे लिख सकते हैं हम tan of 60 डिग्री। इसी तरह tan of A minus B वो इक्वल टू 1 बाई रूट थ्री, तो ये 1 बाई रूट थ्री कौन से एंगल पे होता है, tan, ये होता है 30 डिग्री पे। ठीक है, तो tan के साथ tan कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास a प्लस बी आ गया 60 डिग्री और a माइनस बी आ गया 30 डिग्री। अब इन दोनों को सॉल्व करके हमने a और b की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो a प्लस बी 60 और a माइनस बी 30। अब इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो b के साथ b cancel, two A equal to 90। तो हमारे पास a की वैल्यू क्या आ गई, 90 डिवाइड बाय 2, तो a की वैल्यू क्या है 45 डिग्री। ठीक है, अब हमारे पास a की वैल्यू, अब b की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो a हमारे पास a प्लस बी है 60 डिग्री, तो यहाँ a की वैल्यू पुट कर दो 45 प्लस बी 60, तो b की वैल्यू क्या है 60 माइनस 45, तो b की वैल्यू हमारे पास 15 डिग्री। ठीक है, तब हमारे पास a और b की वैल्यू आ गई। अब हमने चेक करना ये कंडीशन सेटिस्फाई कर, कर रही है या नहीं। पहली कंडीशन हमारे पास क्या है, a प्लस बी की वैल्यू हमारी क्या होनी चाहिए, 0 और 90 के बीच बीच। तो a प्लस बी, a हमारे पास क्या है 45 प्लस 15, तो ये क्या हो गया 60 डिग्री। तो पहली कंडीशन हमारे पास सेटिस्फाई है, a प्लस बी की वैल्यू 0 और 90 के बीच बीच है। और सेकंड कंडीशन ए बी से बड़ा होना चाहिए, तो 45 15 से बड़ा है, तो हमारी सेकंड कंडीशन भी सेटिस्फाई है। तो हमारा थर्ड क्वेश्चन कंप्लीट होता है। तो चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पर। फोर्थ क्वेश्चन है, state whether the following are true और फॉल्स, जस्टिफाई योर आंसर। हमारे पास पहली वैल्यू है sine of A plus B equal to sine A plus sine B. ठीक है, ये हमने बताना ट्रू है या फॉल्स है। देखने में से तो लग रहा है अभी ये ट्रू होगा, लेकिन हम क्या करेंगे, इसे चेक करेंगे। ए की वैल्यू हम लेट कर लेते हैं, ए की वैल्यू हम 60 यूज़ कर लेते हैं, बी की वैल्यू 30 यूज़ कर लेते हैं। अगर दोनों को पुट करेंगे वैल्यू तो क्या आएगा हमारे पास, sine 60 plus 30 left hand side में। 60 प्लस 30 क्या होता है, साइन 90, तो साइन 90 की वैल्यू हमारे पास क्या है, 1। इसी तरह वैल्यू यूज करेंगे राइट हैंड साइड में, sine of 60 plus sine of 30। अब साइन 60 की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, root three by two, sine thirty की वन बाई टू, तो ये क्या आ गया, root three plus one by two. अब ये दोनों तो इक्वल आए नहीं, तो पहला हमारे पास क्या है, फॉल्स, यानी ये हमारे पास sine A plus B not equal to sine A plus sine B. तो चलते हैं सेकंड पार्ट पर। सेकंड पार्ट है the value of sine theta increase as theta increase, यानी जैसे जैसे थीटा इंक्रीज होता है क्या साइन थीटा की वैल्यू भी इंक्रीज होती है। तो पहले हमारे पास साइन थीटा, थीटा हम zero, thirty degree, forty five degree, sixty degree, ninety degree. Sine zero आपको टेबल याद होना चाहिए। साइन जीरो की वैल्यू क्या है, जीरो, थर्टी की वन बाई टू, फोर्टी की फोर्टी फाइव की one by root two, sixty की root three by two, ninety की वन। देखो वैल्यू इंक्रीज होती जा रही है, जब जब एंगल बढ़ा जाता है वैल्यू इंक्रीज हो जा रही है। तो sine theta increasing as theta increase, तो ये क्या है, ट्रू है। ठीक है, फर्स्ट फॉल्स, सेकंड क्या है, ट्रू। तो चलते हैं थर्ड पार्ट पे। थर्ड पार्ट भी ऐसा ही है। थर्ड पार्ट में इन्होंने बोला है the value of cos theta increases as theta increase. अब कॉस थीटा की वैल्यू चेक करते हैं, zero, thirty degree, forty five degree, sixty degree और नाइन्टी डिग्री। अब कॉस जीरो क्या होता है, वन, थर्टी क्या होता है, root three by two, forty five क्या होता है, वन बाई रूट टू, और sixty one by two, ninety one. ये देखो ये डिक्रीज हो रही है, लेकिन उन्होंने क्या बोला है, इंक्रीज, तो ये थर्ड हमारे पास क्या है, फॉल्स है। ठीक है, कॉस थीटा डिक्रीज होता है, साइन थीटा इंक्रीज होता है। तो चलते हैं फोर्थ पार्ट पर। फोर्थ पार्ट देखो, फोर्थ पार्ट इन्होंने बोला है sine theta equal to cos theta for all value of theta. अब हमने ये देखो साइन जीरो पे क्या है, जीरो है, कॉस जीरो पे क्या है, वन है। ये जीरो पे इक्वल नहीं तो सभी वैल्यू पे क्या इक्वल होंगे, सिर्फ ये फोर्टी फाइव पे इक्वल होते हैं और किसी वैल्यू पे इक्वल नहीं होते। इन्होंने बोला ऑल वैल्यू पे, तो ये क्या है, ये भी फॉल्स है। ठीक है, तो चलते हैं फिफ्थ पार्ट के, फोर्थ का फिफ्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट है cot A is not defined for A equal to zero. तो ये आपको टेबल याद होना चाहिए, जैसे कॉट ए है। कॉट ए को हम क्या लिख सकते हैं, cos of A divide by sine of A. अब जीरो डिग्री पुट करते हैं, cos of zero degree sine of zero degree. Cos zero क्या होता है वन, साइन जीरो क्या होता है जीरो। आपको याद रखना चाहिए अगर डिनोमिनेटर में जीरो आ जाए तो वो क्या होता है नॉट डिफाइंड। इसे इन्फिनिटी लिख देते हैं या लिख देते हैं नॉट डिफाइंड। तो ये भी हमारा क्या है ट्रू है। तो फिफ्थ क्वेश्चन हमारे पास क्या है ट्रू। तो ये हमारी 8.2 कंप्लीट होती है। तो नेक्स्ट वीडियो में 8.3 स्टार्ट करेंगे। Thanks for watching and subscribe the channel.